हेलो एवरीवन, नमस्ते। तो आज मैं जो ये रीडिंग करने जा रही हूँ गाइस, उसका टॉपिक है फर्स्ट Wedding Night Experience। तो गाइस यहाँ पे मैं आपका एंड आपके जो स्पाउस होंगे उनका, आप दोनों का Wedding Night Experience जो रहेगा वो मैं यहाँ पे आज एक्सप्लेन करूँगी गाइस। तो ये जो रीडिंग है ये एक 18 प्लस लव रीडिंग है। तो अगर मेरे कोई व्यूअर्स हो जो कि अंडर एज के हो तो आप लोग प्लीज़ इस रीडिंग को स्किप कर देना, ठीक है। तो ये जो रीडिंग मैं करूँगी गाइस ये timeless है, जनरल रीडिंग भी है और ये फॉर बोथ मेल्स और फीमेल्स हर किसी के लिए है। और मेरे जितने भी रीडिंग्स होते हैं ना गाइस सारे ही timeless होते हैं और जनरल रीडिंग भी होते हैं। तो आप लोग जब भी चाहो मेरी जिस भी रीडिंग को रेफर कर सकते हो अकॉर्डिंग टू योर प्रॉब्लम्स और आप लोगों को उसका सोल्यूशन मिल जाएगा गाइस। और मेरी ब्लेसिंग्स हमेशा आप लोगों के साथ ही रहती है और आगे भी रहेगी। और आप लोग भी थोड़ा सपोर्ट दिखाओ गाइस, आप लोग जितना ज़्यादा हो सके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो ताकि आपके लिए मैं बहुत सारे रीडिंग्स लेके आ पाऊँ एंड आपकी लाइफ में एक हेल्प भी कर पाऊँ, ठीक है गाइस। सो इस रीडिंग के लिए मैंने यहाँ पे दो पाइल्स सिलेक्ट करे हुए हैं। पाइल नंबर वन है light green colour feather and pile number two है डार्क रेड कलर फेदर, ठीक है गाइस। तो आप लोग अपने अपने हिसाब से पाइल चूज कर लेना। और अभी मैं रीडिंग शुरू करती हूँ पाइल नंबर वन से, जो कि है light green colour feather. So guys पहले मैं आपका Wedding Night Experience जो रहेगा वो एक्सप्लेन करूँगी एंड आपके लिए मैंने यहाँ पे दो कार्ड्स निकाले हुए हैं। एस ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है एंड द मैजिशियन का कार्ड है गाइस, ठीक है। एंड उसके बाद मैं रिवील करूँगी कि आपके जो स्पाउस रहेंगे उनका फर्स्ट Wedding Night Experience कैसा रहेगा, ठीक है गाइस। तो पहले बात करते हैं आपका जो ये एक्सपीरियंस रहेगा वो कैसा रहेगा। तो पहले तो एक चीज़ मुझे दिख रहा है गाइस कि आप लोग जो मेरे व्यूअर्स हो, जो पाइल नंबर वन जिन्होंने भी चूज़ करा है, आप लोग एक कट थ्रोट पर्सन हो। मीन्स आपकी पर्सनैलिटी ऐसी है ही नहीं जहाँ पे कि आप कई सारे लोगों को डेट्स करोगे या फिर रिलेशनशिप में रहोगे। नो, मुझे यहाँ पे स्पेसिफिकली ऐसा फील हो रहा है कि आप लोग ऐसे इंसान हो जो कि बहुत ही ज़्यादा पिकी हो अपने लाइफ में, बहुत ज़्यादा। आपको जो चीज़ चाहिए वो परफेक्ट चाहिए, अदरवाइज़ आप आपको चाहिए ही नहीं, ठीक है? आप वैसे ही इंसान हो। तो गाइस मुझे ऐसा फील हो रहा है कि आप लोग आइदर टोटली सिंगल हो एंड मैरिज के बाद ही आपकी uh, जो वर्जिनिटी है वो आपके स्पाउस के साथ ही लूज़ होगी। पर uh, कुछ लोगों के लिए मुझे ऐसा फील हो रहा है गाइस कि अगर आपने अपने लाइफ में कभी डेट करा भी होगा तो भी बहुत ही ज़्यादा लिमिटेड पर्सन आपके लाइफ में रहे होंगे, ठीक है? तो उस तरह का मुझे आपका थोड़ा नेचर दिख रहा है और आपकी ये जो स्पाउस के साथ आपकी फर्स्ट Wedding Night रहेगी वो मुझे ऐसा फील हो रहा है कि वो बहुत ही ज़्यादा लविंग साइड से होगी। मीन्स आपका जो एक्सपीरियंस रहेगा, आपको ऐसा फील होगा कि आपके स्पाउस आपकी टेक केयर कर रहे हैं, they really know you and they really know what you want, ठीक है? आपको ऐसा फील होगा कि आपके स्पाउस आपको समझते हैं। मुझे ऐसा एनवायरनमेंट दिख रहा है जहाँ पे कि आपकी जो शादी रहेगी वो बहुत ही ज़्यादा धूमधाम के साथ होगी and because of that reason कई सारे रिचुअल्स uh, um, वो क्या बोलते हैं रस्मी रिवाजें होंगी, तो आप एंड आपके स्पाउस थोड़ा थक जाओगे, ठीक है? uh, क्योंकि मुझे यहाँ पे फील ही हो रहा है कि एक ग्रैंड वेडिंग सेरेमनी होगा आपका। ऐसा नहीं होगा कि सिर्फ जाके कोर्ट मैरिज कर लिया, नो, ठीक है? फैमिलीज का इन्वॉल्वमेंट रहेगा एंड uh, आप इंजॉय करोगे अपनी वेडिंग सेरेमनी को, लेकिन हाँ आप दोनों ही बहुत ज़्यादा थक जाओगे और आपकी तो मीन्स uh, हिम्मत ही नहीं हो रही होगी कि शादी के बाद ये सब चीज़ें कुछ करना, ठीक है? लेकिन आपके जो स्पाउस रहेंगे उनके मन में हाँ कई सारे नॉटी थॉट्स आ रहे होंगे आपको लेके एंड उन्होंने कई सारे सपने संजोए हुए होंगे for their first wedding night. तो गाइज हाँ आप दोनों के बीच में सेंशुअल इंटरकोर्स तो होगा ही होगा, जहाँ पे कि मुझे ये फील हो रहा है कि कैंडल्स जले हुए होंगे रूम्स में, एक प्रॉपर डेकोरेशन रहेगा, एक जो होता है ना रूम में कुछ परफ्यूम्स होता है वो आपके स्पाउस ने स्प्रेड करा होगा, तो आपके लिए एक dream come true type environment रहेगा। आपको ऐसा फील होगा कि मैंने जैसा चाहा था वैसा लाइफ पार्टनर तो मुझे मिला है एंड ही और she really knows कि मुझे क्या चाहिए। तो वो जो एक फीलिंग बोलते हैं ना, वो मुझे फील हो रहा है कि आपके स्पाउस आपको लेके बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव रहेंगे, आपको लेके बहुत ही ज़्यादा ओवर प्रोटेक्टिव रहेंगे आफ्टर योर मैरिज। लेकिन आपका जो फर्स्ट नाइट एक्सपीरियंस रहेगा वो बहुत ही ज़्यादा एक सेंशुअल एंड लविंग साइड से रहेगा। आपको ऐसा फील होगा कि यार ये मेरी लाइफ का सबसे बेहतरीन रात था।
क्योंकि यहाँ पे आपके स्पाउस आपको बेहद प्यार करेंगे। यहाँ पे मुझे किसिंग दिख रहा है एंड that four play मुझे यहाँ पे बहुत ज़्यादा टाइम के लिए फील हो रहा है गाइस, जहाँ पे कि आप दोनों एक दूसरे को टच कर रहे हो, फील कर रहे हो, फीलिंग ज़्यादा दिख रही है। यहाँ पे मुझे um, ऐसा फील हो रहा है कि आप ऐसे इंसान नहीं हो जो कि बहुत ज़्यादा ये सेक्स टॉयस ये सब चीज़ों को लेके वेलकमिंग हो, नो। एंड वो चीज़ आपके स्पाउस को पता होगी तो वो आपको बहुत प्यार से डेलिकेट के साथ हैंडल करेंगे एंड वो सिर्फ अपना प्यार शो करेंगे एंड वही प्यार आपको फील होगा गाइस। यहाँ पे मुझे ज़्यादा कुछ नहीं दिख रहा है फ्रॉम योर साइड, लेकिन हाँ नेक्स्ट सुबह जब आप शो सो के उठोगे ना after your first wedding night, आप एक मुस्कुराहट के साथ उठोगे एंड uh, आप उस रात को कभी भुला नहीं पाओगे जहाँ पे कि एक लव मेकिंग था, एक caring and sensual love making, जहाँ पे कि आप दोनों एक दूसरे के साथ uh, वो मोमेंट शेयर कर रहे थे, सिर्फ प्यार, ठीक है। आपके साइड से आप बहुत ही ज़्यादा खुश रहोगे, ठीक है। तो अभी हम कार्ड्स देखते हैं कि आपके स्पाउस का एक्सपीरियंस कैसा रहेगा आपके साथ। सो गाइस, आपके स्पाउस का फर्स्ट Wedding Night Experience कैसा रहेगा? पहली बात तो मैं उनके साइड से एक चीज़ फील कर पा रही हूँ कि जो आपका वेडिंग सेरेमनी होगा वहाँ पे लोगों की जो नज़रें होंगी ना वो आपके ऊपर टिकी हुई होंगी and because of that reason आपके स्पाउस को बहुत ज़्यादा जलन फील होगी। ओके, उनको ऐसा फील होगा कि यार ये तो मेरा बंदा है या फिर ये मेरी बंदी है एंड लोग ऐसे क्यों उनको घूर घूर के देख रहे हैं, बिकॉज आप स्टनिंग दिख रहे होगे, चाहे आप लड़का हो या लड़की हो, मीन्स आप एकदम कमाल के दिख रहे होगे जब आपकी वेडिंग सेरेमनी होगी, जो जो दूल्हा या दुल्हन के कॉस्ट्यूम में, ठीक है। एंड सबकी नज़रें सिर्फ और सिर्फ आपके ऊपर होगी। तो आपके स्पाउस हाँ वो बहुत ज़्यादा जेलस फील करेंगे। पूरी शादी में वो सिर्फ यही सोच रहे होंगे कि ये लोग मेरे पर्सन को क्यों ऐसे घूर रहे हैं। मैंने पहले ही बोला था कि आपके जो स्पाउस होंगे वो आपको लेके थोड़ा ज़्यादा ही पॉजिटिव रहेंगे, ठीक है, शादी से पहले भी एंड शादी के बाद तो और भी ज़्यादा है, because he और she really loves you, ठीक है। और जो फर्स्ट Wedding Night Experience रहेगा गाइस, यहाँ पे मुझे ऐसा फील हो रहा है कि जैसे कि ज़्यादातर इंडियन मैरिजेस में ये चीज़ होती है कि जब रात हो जाता है तो जब दूल्हा दुल्हन के कमरे में जाने की कोशिश करता है तो कुछ दुल्हन की जो फ्रेंड्स होती हैं सालियाँ जिसे बोलते हैं, वो लोग कुछ नेक लेते हैं, पैसे लेते हैं ताकि उनको एंट्री दे सके, ऐसा ऐसा कुछ रस्म होता है, ठीक है। या फिर वो लोग टीज़ करते हैं दूल्हे को कि हाँ हाँ पहली रात है ना, जाने की बहुत ज़्यादा जल्दी है, इस तरह की चीज़ें जो बातचीत चलती है ना, वो सब चीज़ें यहाँ पे <clears throat> फेस तो करेंगे ही जो मेल पर्सन है। लेकिन गाइस मुझे ऐसा फील हो रहा है कि आपके ये जो स्पाउस होंगे उनको ऐसा फील होगा कि यार लोग थोड़ा ज़्यादा ही इंटरफेयर कर रहे हैं उनके लाइफ में, बिकॉज एक तो शादी से इतना ज़्यादा थके हुए हैं, ठीक है, एंड वो आपके साथ वक्त बिताना चाहते हैं, लेकिन ये जो उनके फ्रेंड्स हैं, चाहे ये लड़का हो या लड़की हो, ठीक है, उनके फ्रेंड्स जो हैं वो बोल रहे हैं कि नहीं नहीं और थोड़ा बैठना, हम लोग बातचीत करते हैं, बाद में जाना, तो उनको बहुत ज़्यादा इरिटेट टाइप फीलिंग होगी। लेकिन कुछ ना कुछ जुगाड़ निकाल के <laughs> आप दोनों आ जाओगे पास, ठीक है। तो आपके स्पाउस आपको लेके बहुत ही ज़्यादा मीन्स उस रात उनको भी थोड़ा वो क्या बोलते हैं, हिचकिचाहट, डर लगा ही रहेगा। उनको ऐसा फील होगा कि जैसे कि हर किसी को होता है, चाहे वो मेल हो या फीमेल हो, ठीक है, मुझे ऐसा ही फील हो रहा है कि वो पहले बातचीत शुरू करेंगे एंड uh, उसके बाद आप दोनों एक दूसरे को हक करोगे, किस करोगे, एंड वो सब चीज़ें धीरे धीरे होगी। फोर प्ले यहाँ पे मुझे बहुत ज़्यादा फील हो रहा है। एंड uh, आपके स्पाउस के लिए भी ये जो फर्स्ट वेडिंग नाइट का जो एक्सपीरियंस रहेगा ना, वो बहुत ही ज़्यादा लविंग साइड से रहेगा, क्योंकि यहाँ पे द लवर्स का कार्ड भी आया हुआ है गाइस। वो इस मोमेंट को कभी भी भुला नहीं पाएंगे मरते दम तक, ठीक है, क्योंकि अकॉर्डिंग टू हिम आप बहुत ही ज़्यादा एक हॉट एंड सेक्सी पर्सन हो एंड uh, आपको पाना इतना आसान नहीं था, एंड एट लास्ट उन्होंने आपको पा लिया, तो ये जो खुशी है ना वो बयान नहीं कर पाएंगे। आपको हासिल करना नहीं, वो आपको पाना चाहते थे, आप उनकी ख्वाहिश थे, एंड वही ख्वाहिश जब पूरी हो जाएगी ना, वो जैसे कि सातवें आसमान पे रहेंगे। मुझे यहाँ पे सिर्फ प्यार दिख रहा है गाइस, मुझे यहाँ पे कोई वाइल्ड साइड या फिर किसी को हर्ट करके प्लेजर लेना, ये सब चीज़ें नहीं फील हो रही है। इवन आपके स्पाउस का भी जो एक्सपीरियंस रहेगा आपके साथ, वो बहुत ही ज़्यादा sensual, loving and caring side से रहेगा। आपके पर्सन आपको फील कर पाएंगे, आपको टच करेंगे, आपको फील करेंगे, आपको बेहद प्यार करेंगे, एंड वो प्यार, वो लव जो है ना, वो याद के तौर पे हमेशा उनके पास ही रहेगा, ठीक है। यहाँ पे बेहद प्यार दिख रहा है, बहुत ज़्यादा प्यार। So guys for pile number one मुझे यहाँ पे आपका एंड आपके जो स्पाउस हैं उनका जो फर्स्ट Wedding Night Experience है वो बहुत ही ज़्यादा लविंग एंड सेंशुअल साइड से ही दिख रहा है। आप दोनों का जो एक्सपीरियंस रहेगा वो म्यू-, वो इक्वल ही रहेगा, ठीक है। मीन्स आप जैसा फील करोगे सेम फील आपके पर्सन भी फील करेंगे, ठीक है। लेकिन हाँ, आफ्टर योर मैरिज आप लोग हनीमून पे कहीं एक विदेश जाने का मुझे, अ, दिख रहा है। मीन्स कोई एक बहुत दूर जगह पे आप दोनों जाओगे एंड अपना जो हनीमून है वो सेलिब्रेट करोगे, ठीक है गाइस। तो यहाँ पे मुझे ज़्यादा कुछ बताने के लिए नहीं मिल रहा है बिकॉज आप एंड आपके स्पाउस लगभग सेम टाइप के हो, लगभग, ठीक है। मीन्स, अम, आपका जैसा नेचर रहेगा आपके स्पाउस का भी वैसा नेचर रहेगा। अ, जैसे कि कभी-कभार होता है ना ऑपोजिट अट्रैक्ट्स, लेकिन आपके केस में मुझे सिमिलैरिटी दिख रही है। आप दोनों एक ट्विन फ्लेम जर्नी में हो and because of that reason कई सारे पास्ट लाइफ्स भी आप दोनों ने साथ में बिताया हुआ है एज हस्बैंड एंड वाइफ, ठीक है। तो सेम साइकिल जो है ना वो आप हर जन्म में कंप्लीट कर रहे हो, इसीलिए मुझे यहाँ पे आपका फर्स्ट Wedding Night का जो एक्सपीरियंस है आपकी तरफ से एंड आपके स्पाउस की तरफ से बहुत ही ज़्यादा एक्साइटमेंट भरा नहीं दिख रहा है गाइस, क्योंकि आप दोनों हर जन्म में साथ ही रहते हो, तो सिर्फ और सिर्फ आप दोनों एक साथ रहना चाहते हो, आप दोनों एक दूसरे को, अ, हासिल करना नहीं चाहते हो सेक्सुअली, ठीक है, क्योंकि वो सब चीज़ें आपने कई जन्म तक एक्सपीरियंस किया हुआ है। तो आप हर जन्म में ना सिर्फ प्यार और साथ को एक्सपीरियंस करोगे। आप यहाँ देख सकते हो कि जो लवर है, जो मेल पर्सन है, वो अपनी फीमेल पर्सन को कितने प्यार से होल्ड करके रखे हुए हैं एंड वहाँ पे जो कॉइन है उसमें एक लव का मार्क भी है, एक हार्ट का मार्क है, और वहाँ पे सारी कैंडल्स जो हैं वो जल रहे हैं और एक थ्रेड, एक थ्रेड से जुड़े हुए हैं, एक डोर से, एंड यही डोर जो है वो आपको हर जन्म में बांधे रखेगा। तो वही चीज़ मुझे फील हो रही है गाइस, यहाँ पे प्यार है, केयरिंग है, सिर्फ प्यार है गाइस, एंड वही चीज़ आप भी फील कर रहे हो एंड आपके स्पाउस भी फील कर रहे हैं, ठीक है गाइस। सो ये था reading for pile number one. तो अभी हम मूव करते हैं पाइल नंबर टू की तरफ, जो कि है डार्क रेड कलर फेदर।
So guys, for dark red colour feather जो कि है पाइल नंबर टू, मैंने यहाँ पे गाइस आप लोगों के लिए, ठीक है, फॉर My viewers, आपका फर्स्ट Wedding Night Experience कैसा रहेगा उसके लिए यहाँ पे दो कार्ड्स निकाले हुए हैं, आप देख सकते हो, ठीक है। तो मुझे यहाँ पे, अच्छा पहले मैं आपके बारे में बता दूंगी, ठीक है, फिर मैं आपके स्पाउस का जो एक्सपीरियंस रहेगा उसके रिलेटेड कार्ड्स को रिवील करूंगी जो कि मैंने हाइड किया हुआ है, ठीक है। तो पहले आपके साइड से देखते हैं कि आपका फर्स्ट Wedding Night Experience कैसा रहेगा। तो यहाँ पे गाइस आपका जो कार्ड्स है ना वो मुझे ये बता रहे हैं पहली बात कि आपकी जो शादी होगी ना गाइस वो मुझे थोड़ा सडन दिख रहा है, ठीक है। मीन्स, um, एक ऐसा स्मॉल स्टोरी दिख रहा है, ठीक है, जो कि मैं बताना चाहूँगी। शायद आपके कोई एक, um, फ्रेंड के फ्रेंड हो सकते हैं या फिर आपके कोई कलीग हो सकते हैं जो कि सडन आके आपको प्रपोज कर देंगे and they will tell you कि, uh, see I love you and I really want to marry you. इस तरह का आपका एक, uh, छोटा सा लव स्टोरी मुझे दिख रहा है जहाँ पे कि आपको एक सडन मैरिज प्रपोजल मिलेगा। ये इंसान कोई भी हो सकते हैं आपके स्पाउस, ठीक है, लेकिन, uh, आप थोड़े चौंक जाओगे बिकॉज आपने कभी एक्सपेक्ट ही नहीं करा होगा कि कोई एक इंसान ऐसे सडन आके आपको प्रपोज कर देंगे, वो भी शादी के लिए डायरेक्ट, ठीक है। तो आपके जो स्पाउस मुझे दिख रहे हैं गाइस वो एक इंटेंस लवर मुझे फील हो रहा है, ठीक है, जिनके मन में, अम, आपके लिए बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग, अम, फीलिंग्स है जो कि वो इंसान हाइड नहीं कर सकते। ये इंसान ने कई सालों तक हाइड किया है अपना लव आपके लिए, लेकिन बहुत जल्दी ये इंसान आके आपको प्रपोज कर देंगे एंड ये सडन होगा, आप एक्सपेक्ट ही नहीं कर पाओगे। एंड मुझे आपकी शादी भी बहुत जल्दी दिख रही है, बहुत जल्दी गाइस, ठीक है। तो आपका जो फर्स्ट Wedding Night Experience रहेगा वो मुझे बहुत ही ज़्यादा एक, अ, वाइल्ड साइड से फील हो रहा है, ठीक है। आपको ऐसा फील होगा कि आपके person, um, means, uh, out of control हो गए हैं एंड, um, वो मीन्स, uh, यहाँ पे कोई हद नहीं दिख रही है मुझे, ठीक है, जहाँ पे कि ये पर्सन सोच समझ के आपके साथ कुछ करेंगे, वो बस इस मोमेंट को जीना चाहेंगे आपके साथ। यहाँ पे मुझे वो, अ, लिप टू लिप किसिंग दिख रही है जहाँ पे कि, अ, थोड़ा इंटेंस किस हो रहा है एंड ब्लीडिंग हो रही है जो फीमेल पर्सन है उनके लिप्स पे। तो, अ, यहाँ पे जो मेल पर्सन होंगे ना वो बहुत ही ज़्यादा ऑब्सेसिव वे में, अ, अपना लव जो है वो शो करेंगे, ठीक है। तो गाइस मुझे ऐसा ही फील हो रहा है कि जो मेरे व्यूअर्स हो, आपका जो लव एक्सपीरियंस रहेगा आपके स्पाउस के साथ, आपको ऐसा फील होगा कि आपके पर्सन उस रात को आउट ऑफ कंट्रोल हो चुके हैं एंड uh, वो थोड़ा वो होता है ना फोर्सफुल वे में वो अपना लव को जाहिर करेंगे आपके सामने एंड वो चीज़ आपको फील होगी। लेकिन आपको एक ऐसा भी फील होगा कि ये उनका प्यार है। हर किसी का प्यार जताने का तरीका अलग होता है एंड आपके जो स्पाउस होंगे उनका भी अलग है, ठीक है। वो बहुत ही ज़्यादा वाइल्ड एंड ऑब्सेसिव लव है उनका आपके प्रति एंड वो चीज़ आपको फील होगी फर्स्ट Wedding Night में, ठीक है। बिकॉज आपके पर्सन आपको लव बाइट्स देंगे आपके नेक में एंड आपके चेस्ट एरिया में, चाहे आप लड़का हो या लड़की हो, ठीक है। तो उस तरह की चीज़ें मुझे फील हो रही है जहाँ पे कि आपकी जो एक्सपीरियंस रहेगी आपके स्पाउस के साथ वो बहुत ही ज़्यादा एक ऑब्सेसिव फोर्सफुल लव के तौर पे रहेगी, लेकिन आप इंजॉय करोगे गाइस। यू रियली फील कि हाँ कोई एक ऐसे इंसान है मेरे लाइफ में जो कि मुझे खुद से भी ज़्यादा प्यार करते हैं, जो कि मुझे पाने के लिए किसी भी हद तक जा सकते हैं। एंड आप उस इमोशंस को ना फील कर पाओगे आपकी Wedding Night में। आप इस इमेज को आप देख सकते हो कि यहाँ पे जो कपल है वो एक दूसरे को कितने प्यार से, कितने गहराई में एक दूसरे को देख रहे हैं। बिकॉज यहाँ पे एक प्यार है लेकिन एक जुनून है, एक दूसरे को पाने की चाह है, एक दूसरे को हासिल करने की तमन्ना है मन में। तो उस तरह की जो फीलिंग है ना वो आपके अंदर आएगी। आपको ऐसा फील होगा कि आपको एक ऐसा लवर मिला है जो कि सिर्फ आपका है। तो यहाँ पे प्यार भी है, इमोशंस भी है एंड एक इंटेंस ऑब्सेसिव लव भी है, ठीक है गाइस। तो अभी मैं आपके स्पाउस के एक्सपीरियंस, फर्स्ट Wedding Night का एक्सपीरियंस के लिए अ, दो कार्ड्स जो हैं वो रिवील करती हूँ, ठीक है। सो गाइस, आपके स्पाउस का फर्स्ट Wedding Night experience आपके साथ कैसा रहेगा, इसके लिए यहाँ पे मैंने दो कार्ड्स निकाले हुए हैं। द एम्परर का कार्ड है एंड द चैरियट का कार्ड है गाइस, ठीक है। तो मुझे ऐसा फील हो रहा है कि आपके जो स्पाउस होंगे या होंगी वो खुद को बहुत ही ज़्यादा लकी मानते होंगे क्योंकि आप उनके लाइफ में आ गए हो, क्योंकि आपने उनको एक चांस दिया है कि वो आपके लाइफ में एज देयर हस्बैंड या फिर वाइफ रह पाए, ठीक है। तो वो खुद को ना एक एम्परर या फिर एम्प्रेस की तरह फील करेंगे, जहाँ पे कि उनको ऐसा फील हो रहा होगा कि जो उन्हें चाहिए था ना वो मिल गया।
Finally they got you. मैंने पहले ही बोला है, ये प्यार है ना, ये एक इंटेंस लव है, ये एक ऑब्सेसिव लव है, जहाँ पे कि एक दूसरे को हासिल करने की चाह है आपके पर्सन के दिल में, एंड वो आपको पाने के लिए किसी भी हद तक जा सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं, खुद की फैमिली तक को छोड़ सकते हैं गाइस। उस तरह का प्यार मुझे फील हो रहा है एंड वो चीज़ शायद होगा, मीन्स चांसेस आर देयर कि आपके स्पाउस की फैमिली इस शादी के लिए मानेगी नहीं, तो आप दोनों खुद ही डिसाइड करोगे कि हम दोनों को शादी कर लेनी चाहिए और आप दोनों कोई कोर्ट मैरिज कर रहे हो, आप दोनों के फ्रेंड्स जो रहेंगे वो आप दोनों की शादी करवाने में बहुत ज़्यादा हेल्प भी करेंगे। तो वो चीज़ मुझे दिख रहा है। एंड आप दोनों की जो फर्स्ट वेडिंग नाइट रहेगी ना, वो आप कहीं एक प्लेस में जाके मनाओगे, ठीक है। सपोज आपकी शादी हो गई कोर्ट में, उसके बाद आपके जो पर्सन होंगे या फिर आपके जो फ्रेंड्स रहेंगे वो लोग एक होटल रूम बुक कर देंगे आप दोनों के लिए एज अ सरप्राइज गिफ्ट, ठीक है। तो आप दोनों ट्रैवल करके जाओगे उस होटल में एंड वहाँ पे आप दोनों का ये जो फर्स्ट वेडिंग नाइट होगा वो आप दोनों मनाओगे उस होटल रूम में। वो चीज़ मुझे फील हो रही है, ठीक है। तो गाइस एक ऐसा मुझे मोमेंट दिख रहा है जहाँ पे कि यहाँ पे ना सिर्फ एक बार इंटीमेट मोमेंट नहीं हो रहा है, मीन्स आप दोनों एक बार इंटीमेट होने के बाद थोड़ा टाइम रेस्ट करोगे, लाइक कुछ अल्कोहल जैसे कि वाइन होता है या फिर जूस, आप कुछ भी ले लो, ठीक है। आप लोग थोड़ा ड्रिंक करोगे, थोड़ा रेस्ट करोगे और उसके बाद फिर से उस मोमेंट को जीने की कोशिश करोगे। तो पूरी रात आप दोनों सो नहीं पा रहे हो एंड दिन में सोने वाले हो, ठीक है। तो गाइस वो चीज़ मुझे फील हो रही है। तो आपके ये जो स्पाउस रहेंगे उनका जो एक्सपीरियंस रहेगा ये फर्स्ट वेडिंग नाइट का, वो बहुत ही ज़्यादा यादगार रहेगा। उनके मन में एक चीज़ रहेगी कि चलो मैंने जो चाहा था वो चीज़ मुझे मिल गई है, ठीक है। एंड वो बहुत ही ज़्यादा खुश रहेंगे, उनको ऐसा फील होगा कि आ, अब मुझे सब कुछ मिल चुका है, मेरी लाइफ कंप्लीट हो चुकी है और मुझे कुछ नहीं चाहिए। बिकॉज दैट सेटिस्फैक्शन जिसे बोलते हैं ना, वो चीज़ आपके स्पाउस को मिल गई है आपके साथ। एंड uh, एंड आपके जो स्पाउस होंगे उनके मन में मुझे एक चीज़ दिख रही है that he और she really feel happy. उस रात के बारे में जब भी वो सोचेंगे ना, वो बहुत ही ज़्यादा खुश फील करेंगे। एक हैप्पी हैप्पी टाइप की फीलिंग आएगी उनको। उनको ऐसा फील होगा कि यार चलो मेरी लाइफ कंप्लीट हो गई है। मुझे यहाँ पे सिर्फ कंप्लीट दिख रहा है, आई डोंट नो वाई, ठीक है। तो ये पर्सन को ऐसा फील होगा कि मुझे सिर्फ यही इंसान मेरे लाइफ में चाहिए एज ए हस्बैंड और वाइफ, और मुझे कुछ भी नहीं चाहिए। इस तरह के लाइंस वो अपने फ्रेंड्स को हमेशा बोलते होंगे। जब आपकी शादी हो जाएगी ना, एट दैट टाइम आप आपके स्पाउस को पूछ सकते हो कि आप अपने फ्रेंड्स को ऐसे कुछ लाइंस बोलते थे क्या शादी से पहले, तो आपके स्पाउस बोलेंगे कि हाँ, क्योंकि मुझे सिर्फ आप चाहिए था एंड आप मुझे मिल गए और मुझे कुछ भी नहीं चाहिए। और आफ्टर योर मैरिज भी आप दोनों ट्रैवल बहुत ज़्यादा कर रहे हो गाइस, बहुत ज़्यादा। एंड आपके ये जो स्पाउस होंगे, मीन्स आपके जो हस्बैंड या फिर आपकी जो वाइफ होंगी, वो अपने वर्क फील्ड में एक ऑथोरिटेटिव पोजीशन में भी रहेंगे। एंड चांसेस आर देयर कि आपके स्पाउस आपसे एज में ज़्यादा भी हो सकते हैं, बहुत ज़्यादा नहीं, almost four to six years of age gap रहेगा आप दोनों के बीच में, ठीक है। तो आपके स्पाउस का जो फर्स्ट Wedding Night Experience मुझे दिख रहा है वो बहुत ही ज़्यादा एक सेटिस्फाइंग साइड से दिख रहा है, जहाँ पे कि आपके पर्सन को ऐसा फील होगा कि उनकी लाइफ कंप्लीट हो चुकी है आपके साथ एंड आपको पाना उनके लिए उनके लाइफ में सबसे बड़ी खुशी है। वो खुद को ना एक सेटिस्फाई फील करेंगे, उनको लगेगा कि आपके साथ इंटीमेट होने के बाद एक होती है ना, एक सेटिस्फैक्शन होती है, एक खुशी होती है, वो चीज़ उनको मिल जाएगी एंड उनको अपने लाइफ में और कुछ भी नहीं चाहिए, कुछ भी नहीं। तो यहाँ पे एक कंप्लीशन दिख रहा है, यहाँ पे सेपरेशन है ही नहीं। आप दोनों के लाइफ में कभी डिवोर्स या अफेयर ये सब आएगा ही नहीं, क्योंकि आप दोनों एक दूसरे को सेटिस्फाई कर रहे हो, एक दूसरे को कंप्लीट कर रहे हो, ठीक है गाइस। सो ये था reading guys for pile number two. तो अगर आप लोगों को मेरे जो रीडिंग्स होते हैं वो रेजोनेट करते हैं या फिर आप लोगों को सुनना ही अच्छा लगता है गाइस, तो आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, लाइक कर सकते हो और शेयर भी कर सकते हो अपने फैमिली फ्रेंड्स एंड कलीग्स के साथ, ठीक है गाइस। तो आप लोग भी थोड़ा सपोर्ट दिखाओ, बहुत ज़्यादा सब्सक्राइब कर लो गाइस मेरे चैनल को, ताकि मुझे भी एक मोटिवेशन मिले और मैं भी बहुत सारे टॉपिक्स के ऊपर रीडिंग कर पाऊँ, ठीक है guys. So take care and be safe. Love you all. Thank you. Bye.